हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब अच्छी हैं बहुत अच्छी बात है आपको पता हैं आज हम क्या करने वाली हैं आज हम करेंगे व्यांजन ला कौन सा व्यांजन व्यांजन ला तो आओ चलो देखते हैं आगे कहानी पढ़ते हैं जिसमें आप देखोगे कि बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जो किस व्यांजन से बने हैं व्यांजन ला से आप त्यार हैं कहानी के लिए तो चलो शुरू करते है एक शाम एक लड़की लाल रंग का लहेंगा पहन कर अपने घर के बाहर लहसून साख कर रही थी थोड़ी देर बार उसके पिताजी आये जो की जंगल से लकड़ी काट कर लाये थे और साथ ही लोकी और स्वादेश्ट लड़ू भी लाये थे लड़की पिताजी के लिए लोटे में पानी लाई और लड़ू लेकर खाने लगी तब ही उसने देखा वहाँ पेड़ पर बैठा एक लंगूर जिसकी लंबी पूँच लटक रही थी उन्हें गूर गूर कर देख रहा था तब पिताजी ने लंगूर को लाठी से डरा कर भगा दिया और अपने लाल टेन लेकर लड़की के साथ घर के अंदर चले गई आपने देखा इसमें कितने सारे शब्द हैं और जिन शब्दों में आगे लाल रंग से ला लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है ला वो शब्द वे शब्द हैं जो ला अक्षर से बनी है किस से बनी है ला अक्षर यानि कि ला व्यंजन से बनी है तो आओ इन शब्दों को आगे एक बार फिर से चित्रों के साथ देखते हैं ला, व्यंजन ला, ला से लडकी ला, ला से लहेंगा ला, ला से लहसून ला, ला से लक्की ला, ला से लकडी ला, ला से लड़ू ला, ला से लोटा ला, ला से लाल्टेन ला, ला से लंगूर देखा अभी हमने कहानी में पढ़ा था ना लंगूर जिसकी लंबी पूँच लटक रही थी तो इसकी पूँच कैसी है लंबी और आगे क्या है ला से ला से लाठी अभी आपने देखा कि हमने ला अक्षर से कितने सारे शब पढ़े तो आँ हमें वो ला अक्षर लिखना भी तो आना चाहिए ना तो आप क्या करेंगे ये ला अक्षर ला को लिखने का अभ्यास करेंगे और दूसरी तरफ चित्रम देखकर ला से लट्टू बनाएंगे ला से लट्टू भी होता है आप इसको देखकर बनाएंगे और इसमें रंग भी भरेंगे उमीद है आपको ला अक्षर की पहचान हो गई होगे और जब आप अभ्यास करेंगे लिखने का तो आपको ला अक्षर लिखना भी आ जाएगा बाई बाई प्यारे बच्चों हम फिर मिलेंगे और तब तक के लिए आप ला अक्षर को दोराएं और उसका अभ्यास करें बाई